नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं sgot test के बारे में। शायद आपने इस नाम को सुना होगा क्योंकि ये liver function test में ही आता है। liver function test में जो एंजाइम्स को चेक किया जाता है उनमें से एक एंजाइम है SGOT, serum glutamic oxaloacetic transaminase बोल के ये एंजाइम आता है। ये सारे जो एंजाइम है एसजीपीटी, एसजीओटी, ये सारे एंजाइम्स का क्या फंक्शन है? नॉर्मली ये लीवर को ठीक ठाक रखने में, उसके फंक्शन करने में मदद करता है। तो नॉर्मली ये जो एंजाइम्स है ये ब्लड में नहीं आना चाहिए। हम बात करेंगे कि sgot test के नॉर्मल रेंज क्या है, बात करेंगे sgot की अगर वैल्यू ब्लड में बढ़ जाता है तो उससे क्या इंडिकेशन मिलता है, सारे के सारे चीज़ें इस वीडियो में देखेंगे। तो देखो sgot, पहले तो देखते हैं sgot, इसको और एक नाम से बोला जाता है और पुकारा जाता है जिसको बोलते हैं एस्पार्टेट एमिनो ट्रांसफरेज या फिर एएसटी। ठीक है, sgot और एएसटी एक ही टेस्ट का दो दो अलग नाम है, एक ही एंजाइम का दो दो अलग नाम दिया गया है, राइट। पर्पस क्या होता है टेस्ट के लिए? देखो ये पर्पस होता है liver function test को एसेस करने के लिए, डिटेक्ट करने के लिए कि लीवर ठीक ठाक से काम कर रहा है या नहीं, लीवर में डैमेज तो नहीं है, लीवर डैमेज तो नहीं हो गया, लीवर में कोई प्रकार के बीमारी तो नहीं चल रहा है। ये सारे के सारे चीज़ जानने के लिए sgot test किया जाता है। कैसे ये टेस्ट किया जाता है? एक पेशेंट की आ, जो हाथ है, हाथ की जो वेन है वहाँ से ब्लड सैंपल को थ्रू नीडल एंड सिरिंज लिया जाता है, फिर उसको लैब में सेंड करके उसका जांच किया जाता है। बहुत सिंपल सी बात है। इसके बाद नॉर्मल रेंज की बात करें, sgot या फिर एएसटी का normal range 8 to 48 units per litre, 8 से 48 यूनिट्स पर लीटर होता है फॉर मेल्स, पुरुषों के लिए। महिलाओं के लिए 7 से 35 unit per litre, 7 to 35 units per litre होता है। So for male and female अलग अलग रेंज है। अब ये sgot या फिर एएसटी का लेवल एबनॉर्मल वैल्यू, मतलब एबनॉर्मल कौन कौन सी वैल्यू इंडिकेट करता है यहाँ पर, ज़्यादा या कम? ज़्यादा। ऑब्वियसली sgot या फिर एएसटी का लेवल अगर ब्लड में ज़्यादा पाया जाता है तो वो एलिवेटेड लेवल माना जाएगा और वो एक अलार्मिंग कंडीशन है। उसका मतलब क्या है? उसका मतलब है कि आपके लीवर डैमेज्ड है, मतलब लीवर डैमेज चल रहा है या फिर लीवर, लीवर डैमेज होने के चांसेस बहुत बढ़ सकता है। डिपेंड करता है कि sgot का लेवल कितना बढ़ा है उसके ऊपर। ये इंडिकेट करता है हेपाटाइटिस, कोई भी वायरल हेपाटाइटिस हो सकता है या फिर किसी भी प्रकार की हेपाटाइटिस में ही sgot का लेवल जो है ब्लड में बढ़ जाता है, खून में बढ़ जाता है। ये इंडिकेट कर सकता है सिरोसिस। सिरोसिस मतलब लीवर डैमेज और लीवर फाइब्रोसिस होता है। पहले लीवर का जो सेल्स है हेपाटोसाइट्स, उसकी स्ट्रक्चरल चेंजेस आते हैं, फाइब्रोसिस होता है और then cirrhosis आखिर में आता है। सिरोसिस जो है वो दो प्रकार के हो सकते हैं, वो regular alcohol, over alcohol consumption के कारण हो सकता है या फिर वो हो सकता है मैल न्यूट्रिशन के कारण, मतलब आप ठीक ठाक से न्यूट्रिशन आपको नहीं मिलता है उसके कारण। दोनों केसेस में ही सिरोसिस हो सकता है। या फिर किसी भी अदर तरीके का लीवर की बीमारी, लीवर की कोई भी प्रकार की बीमारी ले लो, एसजीपीटी और sgot दोनों एंजाइम्स की मात्रा ब्लड में, खून में बढ़ जाता है, उससे हमें पता चल जाता है कि हाँ कुछ ना कुछ गड़बड़ चल रहा है। तो जब भी SGOT की मात्रा ब्लड में बढ़े वो रिलेटेड टू लीवर है और SGOT जो है लीवर का एक पार्ट है। अब SGOT की बात करें, हाई लेवल्स जो SGOT होता है वो लीवर डैमेज में तो होता ही, इसके साथ साथ कुछ और कारण है जिससे कि हाई होता है, जैसे कि हार्ट और मसल इंजुरी। कभी कभी अगर आप ट्रॉमा में हो, एक्सीडेंट होता है जहाँ पे मसल इंजूर्ड होता है या फिर हार्ट में डैमेज आता है, उसके चलते भी, उसके कारण भी ब्लड में, खून में SGOT के लेवल बढ़ सकता है। सर्टेन मेडिसिन्स, कुछ कुछ प्रकार के दवा होता है जिसको लेने के कारण भी आपके ब्लड में, खून में SGOT की लेवल जो है बढ़ सकता है। और अल्कोहल एब्यूज़ में रेगुलरली अगर कोई ओवर अल्कोहल ले रहा है वहाँ पे भी SGOT का लेवल बढ़ेगा। तो यहाँ पे ना तो सिर्फ SGOT के लेवल बढ़ेगा, यहाँ पे आपकी लिवर सेल्स की जो स्ट्रक्चर है वो उसमें बदलाव नज़र आएगा और लीवर डैमेज भी होने के चांसेस काफ़ी बढ़ जाएंगी। तो ये सारे एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेटर्स हो जाते हैं SGOT की। SGOT एक लिवर फंक्शन टेस्ट की ही एक टाइप ऑफ पैरामीटर है। हमने बात की SGOT, AST एक ही टेस्ट, ये क्या है, कैसे ये टेस्ट किया जाता है, क्यों ये टेस्ट किया जाता है, SGOT का नॉर्मल रेंज और SGOT ज़्यादा होने से क्या इंडिकेशन मिलता है, कम होने से क्या इंडिकेशन मिलता है, सारे के सारे डिटेल्स। आशा करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। Thank you, bye.